What's up guys, I hope you are doing well. I am VeeR, welcome to Study Lover family. ये देखिए कितनी शानदार बात यहाँ पर बोली गई है। जिस चीज का डर लगता है वही चीज करो, डर हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। आप लोगों ने सुना भी होगा कि डर के आगे जीत है, आखिर ऐसा क्यों बोला जाता है? ऐसा इसलिए बोला जाता है कि जब तक कोई काम हम लोगों को करना होता है, वो काम जब तक नहीं होता है तब तक हम लोगों को ये लगता है कि पता नहीं कितनी बड़ी बात है। जैसे ही वो काम कंप्लीट हो जाता है वैसे ही आप लोगों को पता चल जाता है कि हाँ हमारे अंदर कैपेबिलिटी है इसको करने की। किसी एग्जाम की बात कर लो, जब तक वो एग्जाम नहीं निकलता है ये लगता है कि यार पता नहीं कितना बड़ा एग्जाम है, कैसे होगा, कैसे क्लियर करेंगे। जो क्लियर करते हैं यार वो तो पता नहीं कितना पढ़ते होंगे, टॉपर है, पता नहीं यार कैसे कैसे क्या क्या करते होंगे। पर लेकिन जिस दिन आप लोग वो एग्जाम क्लियर कर लेते हैं उस दिन बाद लोगों से कोई पूछे कि क्या था तो बोला कि कोई नहीं यार हो गया बस आराम से। तो इस तरीके का आप लोगों के अंदर से दिल से आवाज निकल कर आती है। तो इसीलिए कोई भी अगर आप लोग टारगेट बनाए कि हाँ लाइफ में ये करना है, तो सबसे पहले आपके मन को समझाइए कि हाँ कुछ नहीं है, आराम से हो जाएगा, जब लोगों ने किया है तो मैं भी कर लूंगा। तो इस तरीके से आप लोगों को अपने आप को बोल के चलना है। आधे से ज्यादा काम आप लोगों के यहीं पर ही खत्म हो जाएगा। बाकी बस आगे प्लान बनाकर आप लोगों को प्रॉपर डे बाय डे अपने काम को आगे बढ़ाते हुए चलना है, तो आप लोग अपने मुकाम तक पहुंच जाएंगे। बाकी आप लोगों के सामने है यहाँ पर एक पर्सनैलिटी, हमारी ही जो study lover फैमिली है उसके एक मेंबर है लोधी देवेश राजपूत। इनके द्वारा यहाँ पर बच्चों को पढ़ाना स्टार्ट किया गया है। और ये देखिए कि एक बच्चा आया पहले दिन पर, लेकिन इनका उत्साह देखिए, इन्होंने पढ़ाना स्टार्ट किया, भले ही एक बच्चा क्यों ना हो पर ये पढ़ा रहे हैं। और देखिए मैं जब भी आप लोगों को बोलता हूं कि किसी को पढ़ा दीजिए तो इसका मतलब ये होता है कि आप लोगों को जब भी टाइम मिले फ्री आप लोग उसको यूटिलाइज कर लीजिए, ठीक है। ये नहीं कि अगर आप लोग पढ़ रहे हैं तो अपने टाइम को आप लोगों को अपना पढ़ाई का टाइम छोड़कर आप लोगों को जाकर किसी को पढ़ाना है। पहले अपने आप पैरों पर खड़े हो जाइए, उसके बाद में आप लोगों को बहुत टाइम मिलेगा। जब भी आप लोगों को टाइम मिले या फिर पढ़ाई के साथ भी आप लोग वीक में निकाल सकते हैं एक दो घंटा, तो ऐसे कर सकते हैं। अपनी पढ़ाई का नुकसान कर कर आप लोगों को ये नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि अभी अपनी पढ़ाई का नुकसान करोगे तो फिर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम में पड़ जाओगे। तो अपनी पढ़ाई को आप लोग कंटिन्यू रखना है, अपने टाइम को वेस्ट नहीं करना है। अगर आप लोगों को लगता है एक्स्ट्रा टाइम बच गया है, मूड फ्रेश करने के लिए आप लोगों को पढ़ाना है, तो उस तरीके से मैं अभी बोलता हूं अगर जॉब कर रहे हैं तो आप लोग जरूर कर सकते हैं, काम को टाइम निकालकर पढ़ा सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, आइए अब नजर डालते हैं अपने अगले सेक्शन की ओर। यहाँ पर आप लोगों के सामने एक छोटा सा क्विज है जिसको आप लोगों को अच्छे से अटेम्प्ट करना है। और कई सारे क्वेश्चन यहाँ पे अभी रिसेंटली जो upsc में असिस्टेंट कमांडेंट या फिर सीडीएस के जो एग्जाम होते हैं उनसे यहाँ पर ये क्वेश्चन उठाए गए हैं, तो इसीलिए आप लोग इनको अच्छे से अटेम्प्ट कीजिएगा। सबसे पहले बात की जा रही है एक ऐप के बारे में, यानी कि एक एप्लीकेशन के बारे में जो इंडियन रेलवे के द्वारा लॉन्च किया गया था। उस एप्लीकेशन का आप लोगों को नाम बताना है। ये एक तरीका प्लेटफॉर्म यहाँ पर माना जा रहा है, यहाँ पर कॉर्पोरेट्स और पीएसयूज के लिए कंट्रीब्यूट करने के लिए amenities near by railway station, यानी कि मान लीजिए किसी को डस्टबिन वगैरह लगानी है या पानी के पीने की फैसिलिटीज प्रोवाइड करानी है, कोई भी ऐसा सफाई का काम करना है या फिर कोई और फैसिलिटी प्रोवाइड करानी है, तो उसके लिए अगर कोई प्रोवाइड कराना चाहता है तो उसके लिए यहाँ पर प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर ये ऐप आप लोगों को बताना है इसका नाम क्या है। बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। नेशनल hindi दिवस जिसको एनएचडी भी बोला गया यहाँ पर, ये हर साल हमारी कंट्री में किस दिन सेलिब्रेट करते हैं? पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन भी इसी से कनेक्टेड है। आप लोगों को पता होना चाहिए 1949 में हमारी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी जिसके द्वारा संविधान बनाया गया है, उसके द्वारा यहाँ पर hindi को अडोप्ट किया गया था एज ए ऑफिशियल लैंग्वेज। तो hindi जो देवनागरी लिपि में होती है, यानी कि देवनागरी स्क्रिप्ट जो होती है उसके अंदर पर। लेकिन क्वेश्चन आप लोगों के सामने यहाँ पर यह है कि ये कौन सा आर्टिकल है जिसके तहत हम लोगों ने इसको ऑफिशियल लैंग्वेज बनाया है, ठीक है। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और जिस तरीके से hindi को लेकर कई बार बातें होती है, जैसे यूएन में हमारी external affair minister Sushma Swaraj ji काफी जद्दोजहद करके यहाँ पर hindi को एक तरीके से इंटरनेशनल लैंग्वेज बनाने के लिए काफी तत्पर हैं, तो इसलिए भी काफी न्यूज में रहता है, इसलिए आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो हल्का सा आइडिया आप लोगों को रखना है। एक बात तो आप लोगों को माननी ही पड़ेगी कि हमारी कंट्री यानी कि जो इंडियन है, हम लोग काफी मेहनती होते हैं, उसी के बारे में यहाँ पर बात की गई है। तो आप लोगों को यह बताना है यहाँ पर कि वर्ल्ड में सबसे ज्यादा हार्डेस्ट जो वर्किंग कंट्री है, जब सबसे ज्यादा हार्ड वर्क करने वाली कंट्री वो कौन सी है, ठीक है, ये बताना है। और दूसरे नंबर पर कौन सी है और तीसरे नंबर पर कौन सी है, यह आप लोगों के सामने क्वेश्चन। तो सबसे पहले तो वैसे मैंने बता ही दिया इंडिया जो है, जिस तरीके से मैंने अभी बताया आप लोगों को हमारी कंट्री है, बाकी आप लोग दूसरी और तीसरी कंट्री का नाम यहां पर बता सकते हैं। पांच दिन लगातार यहां पर काम करने के बाद भी, कंटिन्यूस यहां पर काम करने के बाद भी लोग, आप लोगों ने देखा होगा कई बार तो वीकेंड में भी लोग ऑफिस में जाते हैं, ठीक है। तो 69% हमारी पॉपुलेशन है। इसके अलावा अगर बात करें सेकंड नंबर पर ये कौन सी कंट्री है, 43 है, और कौन सी नंबर है 27 पर, जहां सबसे ज्यादा हार्डवर्किंग लोग पाए जाते हैं। यह आप लोगों के सामने क्वेश्चन। <coughs> सॉरी। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर एक फ्रीडम फाइटर के बारे में, उनकी रिसेंटली अभी डेथ हुई है, उनका नाम आप लोगों को बताना है। जिनका नाम आप लोगों को बताना है, उन्होंने क्विट इंडिया मूवमेंट में भी पार्टिसिपेट किया था और काफी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी थे, एजुकेशनिस्ट थे, फ्रीडम फाइटर थे, सोशल रिफॉर्मर थे। और इनको जो अभी आप लोगों को इसके जो इनके बारे में पूछा गया, इनके बारे में आप लोगों को नाम बताना है। 104 की उम्र में इनकी अभी डेथ हुई है, ठीक है। बाकी यहाँ पर यह क्वेश्चन पूछा गया था रिसेंटली अभी upsc में, लेजर की फुल फॉर्म। तो देखिए ऐसे ऐसे क्वेश्चन भी आप लोगों से नॉर्मल पूछने को मिल जाते हैं, तो आप लोगों को एक कभी भी इनके में डाउट होना नहीं चाहिए, डायरेक्ट आप लोगों को ये याद होना चाहिए। एक ऐसी कंट्री का नाम अभी पूछा गया था जिसकी इंटेंशन थी कि उसने विड्रॉ करने की बात की गई थी international criminal court of justice से, तो ये भी क्वेश्चन अभी रिसेंटली पूछा गया था। तो आप लोगों को बताना है कि यहाँ पर कौन सी है वो कंट्री। तो सात जो सात आठ क्वेश्चन आप लोग हैं यहाँ पर है, क्योंकि एक क्वेश्चन में आप लोगों को दो क्वेश्चन है यहाँ पर, तो जितने भी आप लोग क्वेश्चन यहाँ पर सही हो नीचे कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर लिखिएगा, भले ही जीरो क्यों ना हो। आइए एक बार नजर डाल लेते हैं क्या क्या यहाँ पर आंसर है। सबसे पहला जो ऐप का नाम है यह है रेल सहयोग ऐप। रेल सहयोग ऐप वो ऐप है जिसके तहत यहाँ पर एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराया गया है ताकि यहाँ पर कॉर्पोरेट्स या फिर पीएसयू जो होते हैं हमारी कंट्री के वो मिलकर काम कर सकें और रेलवे के पास में जो भी फैसिलिटीज प्रोवाइड कराना चाहते हैं उसको प्रोवाइड कराया जा सके। सितंबर 14 हमारी कंट्री में एज ए नेशनल hindi दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है और आर्टिकल 343 के तहत यहाँ पर यह आती है जो बात की जाती है ऑफिशियल लैंग्वेज, यानी कि देवनागरी स्क्रिप्ट में ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पर यहाँ पर यह बात की जाती है। तो काफी इंपॉर्टेंट है, हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं। हमारी कंट्री सबसे ज्यादा हार्डवर्किंग है, दूसरे नंबर पर मेक्सिको और तीसरे नंबर पर है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, जहां पर जो काफी लोग हैं जो हार्डवर्किंग आप लोगों को देखने को मिलते हैं और लगातार काफी दिनों तक काम करते रहते हैं। तो पांच डे तो यहाँ पर नॉर्मली आप लोगों को देखने को मिल जाता है। यह है जीसी महापात्रा, जिसका मैंने आप लोगों से नाम पूछा था, freedom fighter, educationist, social reformer, जिनके द्वारा क्विट इंडिया मूवमेंट में भी पार्टिसिपेट किया गया था।
और हाँ, आप लोग यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना कि क्विट इंडिया मूवमेंट तो 1942 में था, यानी कि एक जो प्रोसीजर होता है, ठीक है, तो उसकी बात यहाँ पर की जा रही है। ये थोड़ी ना कि एक दिन में मूवमेंट हुआ बस खत्म हो गया, तो ऐसा कुछ नहीं होता है, एक लंबा प्रोसीजर चलता रहता है। तो इन जो इनके इन्होंने जो पार्टिसिपेट किया था, इन्होंने इस ड्यूरेशन में पार्टिसिपेट किया था, तो ऐसे आप लोग इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। ये कंट्री है फिलीपीन, जिसका मैंने आप लोगों से नाम पूछा था, तो इसने बात की थी अभी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ऑफ यहाँ पर क्रिमिनल कोर्ट से यहाँ पर विड्रॉ करने की बात की थी, तो इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। आइए अब आगे बढ़ते हैं। आगे काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है, छोटी छोटी मगर मोटी बातें आप लोग इनको बोल सकते हैं, यानी कि इंपॉर्टेंट शॉर्ट न्यूज। जो सबसे पहली न्यूज निकल कर आ रही है, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा और इससे क्वेश्चन बनने के चांसेस काफी ज्यादा हैं। खेलो इंडिया जो यूथ गेम है हमारी कंट्री में, ये अभी सेकंड एडिशन आप लोगों को देखने को मिला। फर्स्ट एडिशन लास्ट ईयर हुआ था और जो फर्स्ट एडिशन था वो न्यू दिल्ली में हुआ था, पहली बात। दूसरी बात, जो फर्स्ट एडिशन हुआ था, आप लोगों से पूछा जा सकता है कि उस फर्स्ट एडिशन में, तो उस फर्स्ट एडिशन से पहले थोड़ा सा उस पर उसके ऊपर नजर डाल लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो न्यू दिल्ली में हुआ था फर्स्ट एडिशन और जो टॉप की कंट्री थी वहां पर वो थी हरियाणा, दूसरे नंबर पर थी महाराष्ट्र और तीसरे नंबर पर थी न्यू दिल्ली। तो हरियाणा के द्वारा सबसे ज्यादा 102 मेडल वहां पर जीते गए थे, जिसमें से 38 गोल्ड थे, ठीक है। यह वैसे अगर ज्यादा मेडल की बात करें तो वो जीते गए थे महाराष्ट्र के द्वारा, पर लेकिन गोल्ड के हिसाब से हम लोग काउंट करते हैं तो इसलिए महाराष्ट्र के जो गोल्ड थे वो 36 यानी कि 36 थे, और जो यहाँ पर गोल्ड थे जो हरियाणा के वो 38 थे। ये मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था, तो कंफ्यूज आप लोगों को नहीं होना है। पर लेकिन अगर बात करें अब की बार के एडिशन की, तो अब की बार का जो एडिशन है यहाँ पर टॉप किया गया है महाराष्ट्र के द्वारा, यानी कि महाराष्ट्र के द्वारा जो गोल्ड है अब की बार हरियाणा काफी पीछे छोड़ दिया गया है। और टोटल मेडल में भी महाराष्ट्र के द्वारा जो यहाँ पर अब की बार है वो है 228, यानी कि टोटल की अगर बात करें, बाकी 85 गोल्ड है, और जबकि हरियाणा के हरियाणा के 62 गोल्ड है, यानी कि हरियाणा को काफी पीछे छोड़ दिया है अब की बार। और पहली बार भी ये तीन ही टॉप थे, यानी कि टॉप तीन में कौन था, हरियाणा, महाराष्ट्र और दिल्ली। अब की बार भी यहाँ पर यही है, महाराष्ट्र, हरियाणा और दिल्ली। दिल्ली अपनी तीसरे पोजीशन पर है, दिल्ली ने अपनी पोजीशन ऊपर नीचे नहीं की है, बस हरियाणा की जगह महाराष्ट्र और महाराष्ट्र की जगह हरियाणा आ गया है। ये आप लोग थोड़ा याद इसको रख सकते हैं। और ये सेकंड एडिशन था और कहां पर हो रहा था, ये पुणे महाराष्ट्र में आप लोगों को देखने को मिला। कब से कब तक था, ये 9 से 20 जैन तक आप लोगों को देखने को मिला। और टोटल जो गोल्ड अब की बार डिस्ट्रीब्यूट किए गए इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं, ये 403 आप लोगों को देखने को मिले, ठीक है। बाकी अगर महाराष्ट्र के सारे मेडल की अगर मैं बात करूं तो 228 मैंने बताया, 85 यहां पर गोल्ड थे, 62 सिल्वर थे और 81 यहां पर आप लोगों को ब्रॉन्ज देखने को मिले। हरियाणा की बात करें तो 62 गोल्ड हो गए, 56 यहां पर सिल्वर और 60 यहां पर ब्रॉन्ज हो गए। दिल्ली की बात करें तो 48 गोल्ड हो गए, 37 सिल्वर हो गए और 51 यहां पर ब्रॉन्ज हो गए। तो ये तीन जो टॉप हमारी कंट्री के जो तीन ये टॉप यहाँ पर जो मेंबर है इनके बारे में आप लोगों को याद रखना है। और ये सेकंड एडिशन थे जो कि पुणे महाराष्ट्र में अब की बार देखने को मिले। इसी के साथ में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर यह है कि जो ये गेम है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने यहाँ पर एक कैंपेन चलाया था पांच मिनट और, यानी कि जैसे आप लोग बोलते हैं ना कहीं बाहर खेलने गए हुए हैं तो घर वाले बोलते हैं चलो भैया हो गया बहुत काम कि पांच मिनट और। ऐसे आप लोग जब सोने की बात आती है, उठने की बात करते हैं तो बोलते हैं ना कि पांच मिनट और सो लेने दो। तो इसी तरीके से यहाँ पर बोला गया कि पांच मिनट और खेल लेने दो। तो ये इस तरीके से था कि ताकि हम लोग गेम को प्रमोट कर सकें, उन सब चीजों पर ध्यान रखते हुए इसको आगे बढ़ाने की बात यहाँ पर की गई। यानी कि एक तरीके से लोगों को ज्यादा से ज्यादा पार्टिसिपेट करें और किस तरीके से उसके ऊपर ज्यादा से ज्यादा फोकस दिया जाए, उसके ऊपर यहाँ पर फोकस देने की बात यहाँ पर इसके द्वारा की गई। ठीक है, तो ये कुछ बात याद रखना, सेकंड एडिशन था ये। ओके, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर भी आप लोग थोड़ा नजर डाल सकते हैं। यहाँ पर एक पूरी मेडल टेली आप लोगों के सामने है। ये 2018 की है और ये 2019 की है। ये दिल्ली में, ये पुणे महाराष्ट्र में, तो सारी डेट्स आप लोगों के सामने। और ये first team, second team, third team, यहाँ पर हरियाणा महाराष्ट्र दिल्ली और महाराष्ट्र हरियाणा दिल्ली। ठीक है, तो ये पूरा आप लोगों के सामने है। तो जब आप लोग डाउनलोड करेंगे PDF तो आप लोगों को मिल जाएगा। आगे बढ़ता हूं। आगे जो यहाँ पर बात की जा रही है, ये यहाँ पर 21 जो जनवरी है, ये मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा ये यहाँ पर सेलिब्रेट करते हैं अपना कंप्लीट स्टेटहुड के रूप में। यानी कि यहाँ पर इनको एक कंप्लीट स्टेट बना दिया गया था 21 जनवरी 1972 में। तो ये सेलिब्रेट करते हैं। और कौन सा वो एक्ट था जिसके तहत इनको कंप्लीट स्टेट का दर्जा दिया गया था? ये था यहाँ पर north eastern region reorganisation act 1971। कौन से यहाँ पर? मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा। तो आप लोग एक बार देख लीजिए कहां कहां पर है, कहां कहां पर है ये स्टेट। तो यहाँ पर ये हो गया मणिपुर, ठीक है ना, ये हो गया यहाँ पर मेघालय और यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा त्रिपुरा। तो ये तीन राज्य हैं। अगर मणिपुर की बात करें दो को टच करता है, नागालैंड, आसाम और यहाँ पर आप मिजोरम देखने को मिलेगा। त्रिपुरा की बात करें तो यहाँ पर ये तीन को टच करता है, मणिपुर ये दो को टच करता है। ये किसको टच करता है यहाँ पर ये देखने को मिलेगा मिजोरम को और आसाम को। और मेघालय जो है यहाँ पर ओनली आसाम को टच करता है। तो इसके बारे में आप लोग कंफ्यूज नहीं होना है। बाकी आज की डेट की अगर आप लोग बात करें, हमारी कंट्री में टोटल मिलाकर 29 राज्य हैं और जो लास्ट राज्य बना था वो 2014 में हमारी कंट्री में तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग होकर नया राज्य बना था। अच्छा, टोटल हाई कोर्ट कितने हैं आज के डेट में हमारी कंट्री में? जो अभी रिसेंटली एक नया हाई कोर्ट बना है वो आप लोगों को पता होगा, उसकी संख्या की अगर आप लोग काउंट करते हैं तो हमारी कंट्री में टोटल हाई कोर्ट कितने हैं ये आप लोगों को बताना है। आगे बढ़ता हूं। बाकी ये काफी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन यहाँ पर निकल कर आ रही है, जो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्ट्री है हमारी कंट्री की, जिसके अंडर में एजुकेशन सिस्टम हमारी कंट्री का आता है। अभी ये बोला गया यहाँ पर एक घंटा मैंडेटरी यहाँ पर कर दिया गया है। अब जो होगा यहाँ पर गेम का पीरियड स्कूल्स में देखने को मिलेगा। और ये सजेशन दिया गया था यहाँ पर राज्यवर्धन सिंह राठौर जी के द्वारा बोला गया था, इसलिए इन्होंने थैंक्स बोला है यहाँ पर ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्ट्री के जो मिनिस्टर हैं प्रकाश जावड़ेकर जी को, कि उनके द्वारा यहाँ पर एक घंटा अभी पीरियड लगाने की बात की गई है गेम्स के लिए। यानी कि पहले जो बोला जाता ना था पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे बनोगे खराब, अब वो कहावत उल्टी हो चुकी है। उल्टी नहीं हुई तो पर आप लोग इतना ही बोल सकते हैं, अब आज के डेट में कोई नहीं बोल सकता कि खेलोगे कूदोगे तो बनोगे खराब। तो दोनों ही तरीके से है, पढ़ने लिखने से भी नवाब बनोगे और खेलने कूदने से भी नवाब बनोगे। तो वो जो बात थी कहीं ना कहीं अब चेंज हो चुकी है। तो उसी को और ज्यादा आगे बढ़ाते हुए यहाँ पर एक घंटा यूज करने की बात की गई स्पोर्ट के लिए, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। तो किसके द्वारा बोला गया और कौन कर रहा है, तो हल्का सा आइडिया आप लोग रखिएगा। बाकी ये काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है, एक बार थोड़ा सा इसको ध्यान से सुनिएगा क्योंकि जो फर्स्ट टाइम कोई चीज होती है तो उससे क्वेश्चन बन जाते हैं। यूनाइटेड नेशन एजुकेशन काउंसिल की अगर बात करें, पूरा नाम है यहाँ पर UNESCO, United Nation Educational Scientific and Culture Organisation. तो इसकी अगर बात करते हैं हम लोग, अनाउंस किया गया इसके द्वारा ब्राजील की city Rio de Janeiro, Rio de Janeiro में ओलंपिक हुए थे। कौन से टाइम के ओलंपिक हुए थे नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइए। तो री डी जेनेरियो को वर्ल्ड, ये यहाँ पर world capital of architecture for 2020 के लिए यहाँ पर डिक्लेयर किया है। ये इस तरीके से अब तक किसी को डिक्लेयर नहीं किया गया था, ये फर्स्ट सिटी यहाँ पर है जो इस तरीके से डिक्लेयर की गई है। ये एक प्रोग्राम यहाँ पर लॉन्च किया गया है जिसके तहत यहाँ पर ये इस तरीके से जो world capital of city architecture यानी कि जो पुराने और जो नई दोनों का मिक्सचर जहां पर देखने को मिलता है। यानी कि अगर आप री डी जेनेरियो की आप लोग बात करेंगे, मॉडर्न और कॉलोनियल आर्किटेक्चर दोनों शानदार तरीके से आप लोगों को वहां पर देखने को मिलती है। तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर इसको फर्स्ट सिटी का दर्जा दिया गया। आने वाले टाइम में और भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये यूनेस्को और इंटरनेशनल यूनियन ऑफ आर्किटेक्ट्स ये दोनों मिलकर यूआईएआई, ठीक है, सॉरी यूआईए, तो ये दोनों मिलकर यहाँ पर ये काम करते हैं। और लास्ट नवंबर में इनके द्वारा यहाँ पर ये ऐसा कुछ होना है, ये अनाउंस किया गया था। तो फर्स्ट सिटी इनके द्वारा री डी जेनेरियो को अनाउंस कर दिया गया है। तो जो फर्स्ट टाइम हो रहा है तो उसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया जरूर रखिएगा। आगे बढ़ता हूं, अब बात करते हैं एक नेक्स्ट न्यूज के बारे में। तो आज काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट न्यूज आप लोग बोल सकते हैं। नेपाल और भूटान दो ऐसी कंट्री हैं जहां पर हमारी करेंसी बहुत लार्ज स्केल पर यूज की जाती है, पर लेकिन भूटान की साइड से कोई ऐसी बात निकल कर नहीं आई है। पर नेपाल की साइड से हमारी कंट्री के 2000 के, 500 के और 200 के जो नोट्स हैं वो यहाँ पर बैन कर दिए गए हैं, यानी कि अब इसके सिटीजन यहाँ पर इसको यूज नहीं कर पाएंगे, ऐसा जैसा नेपाल के बैंक के द्वारा यहाँ पर बोला गया है, ठीक है। तो यहाँ पर इसके ऊपर एक स्पेशल वीडियो भी बनाई है, इससे आप लोगों को पता चल जाएगा। डिटेल में मैंने यहाँ पर इसके ऊपर डिस्कस किया है क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट है। डीमोनेटाइजेशन जब हमारी कंट्री में हुआ था 8 नवंबर को, उसके बाद में क्या क्या प्रॉब्लम यहाँ पर फेस की गई नेपाल के द्वारा और उसकी वजह से जो यहाँ पर कंडीशन निकल कर आई, ये आप लोगों के सामने है यहाँ पर, ठीक है। नेपाल का जो बैंक है उस बैंक का आप लोगों को नाम बताना है जिसके द्वारा यहाँ पर यह काम किया गया है। बाकी एक टू में यहाँ पर अगर बात करें, एक तरीके का यहाँ पर एक प्रोग्राम होने वाला है, उस प्रोग्राम का नाम आप लोगों को बताना है जो कि टूरिज्म को बढ़ाने के लिए बात की जा रही है। और टोटल कितना टारगेट है इनके वहां पर, उसको कितने कितने यहां पर मतलब ये टारगेट लगाया जा रहा है कि इतने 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 जो यहां पर टूरिस्ट यहां पर आने वाले हैं, ये भी आप लोगों को बताना है। तो तमाम काफी डिटेल में डिस्कस किया गया है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक आप लोगों को मिल जाएगा। बाकी अगर मोटा मोटा याद रखना चाहते हैं तो बस ये, ये याद रखकर आप लोग काम चला सकते हैं कि ये कंट्री है। बाकी अगर डिटेल में जाना चाहते हैं तो आप लोग देख सकते हैं। आगे चलता हूं, आगे बात की जा रही है यहां पर second world integrated medicine forum 2019। Forum मतलब होता है एक तरीके का मंच जो रेगुलेट करने की बात की जा रही है यहाँ पर होम्योपैथी, यानी कि आप लोग जानते हैं जिस तरीके से कई तरीके का मेडिसिन सिस्टम होता है, तो जो होम्योपैथी होता है उसमें तो होम्योपैथी जो मेडिकल प्रोडक्ट्स हैं उनसे रिलेटेड यहाँ पर बात की गई। और ये जो फोरम देखने को मिला, ये जो देखने को मिलेगा यानी कि आने वाले टाइम में अभी तो ट्वेंटी जनवरी को ये गोवा में आप लोगों को देखने को मिलेगा। यानी कि कहने का मतलब ये है जिस तरीके से आज के डेट में आयुर्वेदा, होम्योपैथी, हम इन सब चीजों पर फोकस देकर चल रहे हैं, क्योंकि देखिए ये कहीं ना कहीं एक ऐसा सिस्टम है जो कि नेचुरल तरीके से बहुत अच्छे से फोकस देकर चलता है। अगर एलोपैथी की हम लोग बात करें, जो दवाई हम लोग लेते हैं, सर में दर्द है, कोई गोली ले ली, काम खत्म हो गया, वो एक फास्ट ट्रैक तरीका है। पर लेकिन अगर हम लोग इसकी बात करते हैं तो ये एक तरीके से आराम आराम से चीजों को ठीक करने वाला तरीका है। आप लोगों को पता है आयुष मिनिस्ट्री भी हमारी सब चीजों को लेकर, तो कुछ ये बातें हैं जो आप लोग इसके बारे में पता रख सकते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट न्यूज के बारे में, तो ये काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है, खासकर ये कनेक्टेड है थोड़ी सी प्रवासी भारतीय दिवस के बारे में भी। प्रवासी भारतीय दिवस का जो अभी फिफ्टींथ एडिशन आप लोगों को देखने को मिल रहा है बनारस यानी कि वाराणसी में, ये यहाँ पर जो इनोग्रेट किया गया अभी रिसेंटली, तो इसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। और आप लोगों को ये बताना है कि इस पर चीफ गेस्ट कौन है, ये काफी इंपॉर्टेंट है और मैंने कल ही आप लोगों को ये पढ़ाया भी था इसके बारे में। अब बात करते हैं इसका दूसरा पहलू। यहाँ पर एक प्रोग्राम हमारी कंट्री में चलाया गया था, नो इंडिया प्रोग्राम। तो नो इंडिया प्रोग्राम है, उसके बारे में बाद में बात करेंगे किसके लिए है ये। अभी फिलहाल प्रवासी भारतीय दिवस में ये पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन के जो यहाँ पर बच्चे हैं उनके लिए यहाँ पर काफी ये इस तरीके से यहाँ पर बोला गया है। कहने का मतलब क्या है यहाँ पर, कहने का मतलब यहाँ पर यह है जो हमारी कंट्री से जिनका ओरिजिन है किसी न किसी तरीके से उनके चाचा बाबा ताता फूका जो भी यहाँ पर कनेक्टेड रहे होंगे, मतलब एक तरीके से सेकंड जनरेशन थर्ड जनरेशन की बात की जाती है नॉर्मली, तो जो यहाँ पर कनेक्ट रहे होंगे उनके बारे में बात की जा रही है। तो उनके बच्चे जिनको इंडिया के बारे में कुछ भी नहीं पता है, तो ताकि उनको इंडिया के बारे में बताया जा सके। तो 18 से लेकर 30 तक का यहाँ पर ये देखने को मिल रहा है नॉर्मली जो एज है यहाँ पर बच्चों की, वो यहाँ पर इंडिया में उनको अलाउ किया जाएगा नो योर वो नो नो इंडिया के मतलब नो इंडिया प्रोग्राम के तहत, यानी कि इंडिया इंडिया में वो विजिट कर सकते हैं इसके तहत यहाँ पर ये काफी इंपॉर्टेंट है। और ये खासकर अगर देखने को मिला जो लॉन्च किया गया था 2014 से यहाँ पर ये लॉन्च किया गया था प्रवासी भारतीय दिवस के उपलक्ष्य में, और अभी यहाँ पर ये कंटिन्यू है, तो काफी इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया जरूर रखिएगा, क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है यहाँ पर, ठीक है। नो इंडिया प्रोग्राम किसके द्वारा लॉन्च किया गया था ये पूछा जा सकता है, तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के द्वारा लॉन्च किया गया था। कितने से कितनी एज के बच्चे हैं, तो अट्ठारह से तीस की एज के जो बच्चे हैं उनको यहाँ पर बोला गया था। कौन से नंबर, वो कौन सी साल से यहाँ पर स्टार्ट किया गया था, टू से यहाँ पर ये स्टार्ट किया गया था, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं जो इंपॉर्टेंट है और जिससे डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। आगे बात की जा रही है यहाँ पर एक पर्सनैलिटी के बारे में, तो 111 साल के हैं ये, जो काफी काफी एज आप लोग देखते हैं यहाँ पर 111 साल। तो अभी इनकी डेथ हुई यहाँ पर, नाम है शिव कुमार स्वामी जी। तो शिव कुमार स्वामी जी ये यहाँ पर ये यहाँ पर थुमाकुरु, ठीक है, तो ये ये थुमाकुरु से तो यहाँ पर अभी पास अवे हो गए हैं, इनके छोड़कर चले गए हमको। ये यहाँ पर लगभग पांच सेंचुरी तक यहाँ पर, ठीक है ना, जो हेड रहे हैं यहाँ पर, ये देखने को मिलेगा आप, आप लोगों को किसके, ये ओल्ड सिद्धा गंगा मठ, यानी कि जो मठ है यहाँ पर, इसके यहाँ पर जो कि कहाँ पर पड़ता है ये, ये थुमाकुरु, ये कर्नाटका में देखने को मिलते हैं। तो यानी कि रिलीजियस एक्टिविटी से कनेक्टेड है, इन पर्सनैलिटी का नाम आप लोग याद रखते हैं। और खासकर एज देखिए 111 है। आज की डेट में जो नॉर्मली माना जाता है वो पैंसठ से सत्तर के बीच में लोग निकल लेते हैं, पर लेकिन यहाँ पर 111 है, तो काफी आप लोग इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी बोल सकते हैं, तो हल्का सा आइडिया रखिएगा।
तो जो पांच सेंचुरी से चला हुआ यहाँ पर ये मठ है उसके ये हेड थे, ठीक है ना। तो हल्का सा आइडिया इसके बारे में आप लोग जरूर रख सकते हैं। और कहां पर ये कर्नाटका में है, नाम क्या है यहाँ पर, ये थुमाकुरु, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे जो बात की जा रही है यहाँ पर ये क्वेश्चंस के आंसर है आप लोगों के सामने, जो कि आप लोगों ने काफी अच्छे से आंसर दिए गए यहाँ पर। और जो आज यहाँ पर जो नाम मैंने लिया है ये है यहाँ पर श्रेयस गुप्ता, तो इनका नाम आप लोग देखते हैं, आपका भी नाम यहाँ पर आ सकता है अगर आप लोग इसी तरीके से अच्छे से आंसर देते हैं। तो first ever joint military exercise जो बिम्स जो बिम्स्टेक की थी यहाँ पर, ये पुणे में हुई थी, जिसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था और नेपाल के द्वारा पार्टिसिपेट नहीं किया गया था इसके तहत। सागर माथा जो नेम है ये ये माउंट एवरेस्ट का है, जो कि नेपाल में आप लोगों को देखने को मिलती है। पंद्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस वाराणसी में यहाँ पर सेलिब्रेट किया जा रहा है। इसके अलावा रीयूनियन जो आइलैंड है ये टेरिटरी है फ्रांस की, इसके बारे में याद रखिएगा। सी एन आर राव को जो भारत रत्न का अवार्ड दिया गया था ये 2013 में इनको दिया गया था। सचिन तेंदुलकर को कौन से ईयर में दिया गया था, याद है आप लोगों को? चलिए जाकर सर्च कीजिएगा कि उनको कब दिया गया था। ओके, आगे बढ़ते हैं, आगे नजर डालते हैं यहाँ पर इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज के ऊपर। तो जो फर्स्ट न्यूज यहाँ पर निकल के आ रही है ये अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी के बारे में बात की जा रही है। तो मोटा मोटा तौर पर अगर यहाँ पर जो ये राम कथा लिखी हुई है इसके बारे में बताना चाहूँ, आप लोगों को यहाँ पर पता होना चाहिए जब से यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने बोला है कि वो अफगानिस्तान से अपनी लगभग हाफ जो फोर्सेज है वो निकालने की बात कर रहे हैं, तब से लेकर जो आसपास की कंट्री है वो अलग अलग तरीके से तामझाम के साथ में यहाँ पर शांति बनाए रखने की बात कर रहे हैं, क्योंकि अफगानिस्तान में अशांति फैला के रखता है तालिबान। लगभग फिफ्टी परसेंट अफगानिस्तान पर तालिबान का कब्जा है और तालिबान कहीं ना कहीं सपोर्ट किया जाता है पाकिस्तान टेरिटरी से, तो ये भी आप लोगों को सबको पता है और कई बार डिस्कस हम लोग कर चुके हैं इसके बारे में। अभी जो बात की जा रही है वो यहां पर पाकिस्तान ने बोला है कि यूएई के साथ में मिलकर शांति बनाए रखने की यहां पर बात कर रहे हैं, क्योंकि जब यहां पर दोनों के बीच में बात करने की बात आती है तो यूएई यहां पर होस्ट करता है इनकी मीटिंग। अभी तालिबान और यूएस के ऑफिशियल की जो बात की गई थी वो भी यहां पर अबू धाबी में यहां पर इनके द्वारा होस्ट की गई थी एक वीक एगो। तो यहां पर जो घुमा फिरा के बात आती है कि किस तरीके से अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी बनाकर रखनी है, अगर वहां से यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की फोर्सेज निकल कर जाती हैं तो वो यहाँ पर देखने वाली बात होगी। अभी हमारी कंट्री के external affair minister Sushma Swaraj भी यहाँ पर सेंट्रल एशियन कंट्री की विजिट पर थी। कौन सी कंट्री की विजिट पर थी आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए, जहां पर हम लोगों ने सबने मिलकर भी ये बोला था कि अफगानिस्तान में शांति बना के रखनी है हम लोगों को, ठीक है। तो भाई काफी इंपॉर्टेंट मीटिंग थी, खासकर पहली बार इस तरीके से हम लोगों ने किसी के साथ में ऐसी मीटिंग की थी जिसमें हम लोग पर्टिकुलर अफगानिस्तान के ऊपर बात कर रहे थे कि हाँ कैसे शांति बनाकर रखनी है और इतने लार्ज स्केल पर हम लोग पार्टिसिपेट करने की बात वहां पर कर रहे थे। बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया के बारे में, तो ऑस्ट्रेलिया में अगर आप लोग कानून देखेंगे तो थोड़े से सख्त आप लोगों को देखने को मिलते हैं। अगर कोई उल्टी सीधी हरकतें करता है, जैसे कोई डोमेस्टिक वायलेंस करता है, किसी के साथ में छेड़छाड़ी या मारपीट करता है, रेप या फिर आ, किसी तरीके से रोबरी वगैरह या मर्डर वगैरह करता है, तो इनके यहाँ पर 800 के करीब यहाँ पर जो फॉरनर है उनके वीजे यहाँ पर कैंसिल कर दिए गए हैं। तो 500 के करीब यहाँ पर देखने को मिलेगा आप लोगों को जो क्रिमिनल एक्टिविटी देखने को मिली, जो वायलेंस किए गए कैंसिल किए गए, तेरह मर्डर, 125 यहाँ पर असोल्ट और 56 यहाँ पर रोबरी के जो केसेस थे उनके यहाँ पर कैंसिल किए गए। इसी के साथ में देखिए अगर डोमेस्टिक बात करें तो ऑस्ट्रेलिया में यहाँ पर ये काफी एक तरीके से देख के काम किए जाते हैं। अगर कोई भी इस तरीके का प्राणी वहां पर न रहे या फिर बाहर की कंट्री से वहां पर विजिट न करें, इन्हीं सब चीजों को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर ऐसी स्टेप उठाए जाते हैं। बाकी अगर कोई भी दूसरे यहाँ पर चेक अगर सेक्सुअल यहाँ पर सेक्सुअल क्राइम में यहाँ पर कोई यहाँ पर कमिटेड पाया जाता है तो उसको भी लगभग यहाँ पर काफी अच्छे से काफी एक मतलब अच्छे से उसको जेल में डाला जाता है और उसको मतलब एक ढंग से ट्रीट नहीं किया जाता है। कहने का मतलब ये काफी एक तरीके से अच्छे ला आप लोग ऑस्ट्रेलिया में देख सकते हैं, इसलिए यहाँ पर कैंसिल कर दिए गए हैं वीजा वगैरह। तो हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं। अब बात करते हैं एक अमेंडमेंट के बारे में, तो ये अमेंडमेंट काफी न्यूज में था और हिंदू न्यूज़पेपर में हम लोगों ने इसके बारे में डिस्कस भी किया था। एक बार फिर से ओवरव्यू आप लोगों को दे देता हूं। DNA use and the application technology, तो ये एक बिल हमारी कंट्री में निकल के आया, इसको रेगुलेट करने की बात की गई 2019 में, तो ये यहाँ पर पास किया गया अभी रिसेंटली लोकसभा के अंदर। तो जो ये बिल है एक तरीके से मान लीजिए कोई क्रिमिनल एक्टिविटी कर रहा है किसी भी तरीके से, ठीक है, तो उसका डीएनए लेकर वहां से उसका उसके एक तरीके से इन्वेस्टिगेशन करके पता लगाया जा सकता है। कोई भी किसी भी तरीके से यहाँ पर देखिए कई बार ऐसा होता है कि किसी बेगुनाह को फंसा दिया जाता है, तो बेगुनाह को किसी को न फंसाया जा सके, इस तरीके से यहाँ पर आप लोग देखते हैं। बाकी देखिए इस तरीके से अगर यहाँ पर पता चल जाए अगर किसी के डीएनए वगैरह रखे हुए हैं या अगर उसकी जनरेशन से यहाँ पर रखे हुए हैं, तो अगर फैमिली में कोई प्रॉब्लम चली आ रही है जनरेशन से, तो उसके बारे में यहाँ पर पता लगाकर आगे हो सकता है कि फ्यूचर में किसी न किसी तरीके से उसका सोल्यूशन निकालने की कोशिश की जाए। तो टेक्नोलॉजी में कितने शानदार तरीके से आगे घुसने की यहाँ पर कोशिश की जा रही है, पर लेकिन सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम निकल कर आती है आखिर इस डेटा को कब तक हम लोग प्रोटेक्ट करके रख पाएंगे, ये देखने वाली बात होती है। क्या हम लोग यहाँ पर ये करने में सक्सेसफुल हो पाएंगे, तो ये भी देखने वाली बात होती है। तो सबसे घुमा फिरा कर ये है क्योंकि आधार कार्ड का डेटा तो हम लोग प्रोटेक्ट कर नहीं पा रहे हैं, तो डीएनए यहाँ पर जो ये डेटा है कैसे हम लोग प्रोटेक्ट कर पाएंगे, इसके ऊपर भी कई बार क्वेश्चन मार्क लगाए जाते हैं कि क्या ये सही है, तो इसके बारे में सोचने की बात कई बार निकलकर सामने आती है। बात करते हैं यहाँ पर इन्वायरमेंट के बारे में, तो हमारी कंट्री में एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो ए ए आई आप लोग बोलते हैं, उसने यहाँ पर सिंगल यूज प्लास्टिक को बैन कर दिया है। सिंगल यूज प्लास्टिक क्या होती है, मान लीजिए आप लोगों ने कहीं पर चाय पी और वो प्लास्टिक के जो कप होते हैं तो पानी पिया उसमें और फेंक दिया, पानी की बोतल ली वहां पर पानी पिया और वो बोतल फेंक दी, जो आप लोग जूस वगैरह पीते हैं उसमें स्ट्रो जो आप लोग डालते हैं यहाँ पर वो आप लोगों ने पिया और उसको फेंक दिया यहाँ पर। तो इस तरीके से ये सिंगल यूज प्लास्टिक होता है। सबसे बड़ी जो क्वांटिटी होती है वो सिंगल यूज प्लास्टिक की होती है, क्योंकि बहुत सस्ती होती है तो हम लोग यूज करते हैं और फेंक देते हैं। उसी को रोकने के लिए एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने यहाँ पर इंपोज किया है कंट्री में वन एयरपोर्ट पर बैन लगाने की यहाँ पर बात की गई है, क्योंकि देखिए इसकी वजह से काफी कुछ आप लोगों को देखने को मिलता है। इसी तरीके से यहाँ पर कि कैसे यहाँ पर इसको कंट्रोल किया जाएगा, तो ये आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर इसी को बोला गया अभी फिलहाल तो कितने पोर्ट है यहाँ पर किसके द्वारा बैन लगाने की बात की गई है, तो इसीलिए यहाँ पर airport authority of India news में है, तो इसके बारे में आप लोग हल्का सा जाकर पढ़ लीजिएगा, कल फिर इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेंगे। बाकी अगर यहाँ पर एक छोटी सी न्यूज और यहाँ पर ये भी इंपॉर्टेंट न्यूज आप लोग बोल सकते हैं, क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के हिसाब से अगर चले यहाँ पर 16 जो एयरपोर्ट है हमारी कंट्री में उनको सिंगल यूज प्लास्टिक से फ्री भी यहाँ पर कर दिया गया है, ठीक है। बाकी आगे आगे 34 एयरपोर्ट के लिए अभी फोर आगे बातें चल रही हैं, तो देखते हैं टोटल 129 एयरपोर्ट को कितनी जल्दी हम लोग सिंगल यूज प्लास्टिक से फ्री कर देते हैं, तो ये सोचने वाली यहाँ पर बात होगी।
आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं पर्सन स्पेसिफिक न्यूज के बारे में। तो ये काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है अगर इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से चलें तो। नाम यहाँ पर है एक इंडियन पर्सनैलिटी का जो कि इंडिया में पैदा हुई थी, गीता गोपीनाथ। गीता गोपीनाथ फर्स्ट वुमेन बन गई है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि आईएमएफ की जो इकोनॉमिस्ट, चीफ इकोनॉमिस्ट यहाँ पर बनी है ये। तो देखिए इस तरीके से आप लोग हल्का सा इनके बारे में याद रखिए क्योंकि फर्स्ट फीमेल है और यहाँ पर जो बनी है वो भी इंडियन है, यानी कि इंडिया में बॉर्न हुई है, तो इसलिए क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। और वैसे अगर आप लोगों से कोई पूछे कि कितने नंबर की बनी है यहाँ पर, ये इलेवंथ चीफ इकोनॉमिस्ट बनी है और जो सक्सीड करेंगे यहाँ पर ये है म्यूरिक, ठीक है, ये आप लोग M A U R Y, ये भी आप लोग यहाँ पर देखते हैं, ये है ऑप्सफील्ड पूरा नाम इनका, ठीक है। तो यहाँ पर ये इनको यहाँ पर रिप्लेस करने वाली है। बाकी जो इंपॉर्टेंट है ये आप लोगों से कोई नहीं पूछेगा, ये पूछेगा कि नाम क्या है इनका, नॉर्मली कहाँ पर ये बनी है और कौन से नंबर की है। वैसे अगर ओवरऑल देखेंगे और फर्स्ट वुमेन है क्या, ये इस तरीके की स्टेटमेंट देकर upsc नॉर्मली आप लोगों से क्वेश्चन पूछ लेती है। बाकी बात करते हैं यहाँ पर नेशनल पार्क के बारे में। तो आज का नेशनल पार्क देख लेते हैं यहाँ पर कौन सा है। आज जो बात की जा रही है यहाँ पर यह है टाडोबा, टाडोबा नेशनल पार्क के बारे में बात की जा रही है। तो ये आप लोगों को यहाँ पर, यहाँ पर कहाँ पर देखने को मिलेगा, महाराष्ट्र के अंदर में। और ओल्डेस्ट और लार्जेस्ट नेशनल पार्क है ये महाराष्ट्र के अंदर में, इसलिए भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। नेशनल पार्क का जो दर्जा दिया गया था इसको 1955 में दिया गया था और लोकेशन है आप लोगों के सामने यहाँ पर ये, ठीक है, ये लोकेशन है। बाकी यहाँ पर इंडियन स्टार टोर्टोइज, तो ये इस तरीके जो कछुए हैं यहाँ पर जिनके ऊपर स्टार का मार्क बना हुआ है, ये यहाँ पर नॉर्मली पाए जाते हैं, ठीक है। आगे चलता हूँ, आगे जो पॉलिटिकल रिवीजन है आप लोगों के सामने, तो ये जाकर आप लोगों को रिवाइज करना है। लेक्चर का लिंक इसका आप लोगों को वीडियो के नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप लोग उसको जाकर देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर बात की जा रही है एक आर्टिकल के बारे में पूछा गया है कौन सा आर्टिकल है जहां पर प्रोटेक्शन अगेंस्ट आर्बिट्रेरी और एक्सेसिव जो पनिशमेंट होता है उसके खिलाफ यहाँ पर जो प्रोटेक्शन दी जाती है उसके बारे में बताना है। बात बतानी है आपको यहाँ पर गोपालन केस, यहाँ पर जो यहाँ पर बात की जा रही है, जो इंटरप्रिटेशन किया गया था आर्टिकल 21 का, तो उसके बारे में नैरो इंटरप्रिटेशन देखने को मिला था। फिर मेनका गांधी यहाँ पर केस निकल कर आया, तो कब कब ये निकल कर आए हैं केस, ये आप लोगों को बताना है। बाकी ये स्टेटमेंट आप लोगों को कंप्लीट करनी है यहाँ पर, procedure establish by law plus यहाँ पर ये procedure should be fair and fair and just not the arbitrary, तो ये किसके इक्वल है। तो इस लेक्चर में हम लोगों ने डिटेल में ये डिस्कस किया था। सारे क्वेश्चन के आंसर इस लेक्चर में आप लोगों को मिल जाएंगे और लेक्चर का लिंक आप लोगों को वीडियो के नीचे मिल जाएगा। बाकी ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों से लास्ट वीडियो में पूछे थे, तो हमारी कंट्री की जो डिफेंस मिनिस्टर है उनके द्वारा तमिलनाडु में अभी यहाँ पर एक सेकंड कॉरिडोर यहाँ पर स्टेब्लिश किया गया, जो कि आप लोगों को देखने को मिला डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। इसके अलावा जो इसके अलावा फर्स्ट जो था यहाँ पर वो आप लोगों को उत्तर प्रदेश में देखने को मिला था, क्योंकि यहाँ पर ये सेकंड है, ठीक है, जो कि मैंने आप लोगों को अभी बताया। बाकी यहाँ पर बात की जा रही है ये है यहाँ पर प्रवेंद्र, ये यहाँ पर प्रवेंद्र कुमार जगन्नाथ, तो ये अभी मैंने आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछा था और ये आप लोगों को आंसर भी मिल गया यहाँ पर, तो इनका नाम याद रखिएगा। प्रवासी भारतीय दिवस पर ये जो हमारी कंट्री में अभी हो रहा है ये चीफ गेस्ट है यहाँ पर, ठीक है। बाकी सी एन आर राव यहाँ पर ये है वो पर्सनैलिटी जिनको अभी एक अवार्ड दिया गया है यूएई के द्वारा, तो ये भी हम लोगों ने डिस्कस किया था, हल्का सा आइडिया रखेगा। यूएसए की मिलिट्री के द्वारा यहाँ पर कैरिड आउट किया गया था यहाँ पर सोमालिया के अंदर में जो अल शबाब टेररिस्ट ग्रुप है उसके ऊपर अटैक। बाकी अगर बात करें यहाँ पर इंडिया सुपर, इंडिया यहाँ पर सुपर पास करने, सरपास करने वाला है यूके को, अभी फिफ्थ इकोनॉमी बनने वाला है और रिसेंटली हम लोगों ने फ्रांस को सरपास किया था, ठीक है।
फोर्टी नाइन्थ यहाँ पर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो एनुअल समिट है ये दावोस स्विट्जरलैंड में देखने को मिली, तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा, तो हल्का सा आइडिया आप लोगों को होना चाहिए। देख लेते हैं क्या क्या हम लोगों ने आज डिस्कस किया, इसके बाद में फिर आप लोगों का क्विज होगा जिसका आंसर आप लोगों को देना है। और देखिए जब भी टाइम मिले ऐसा आप लोग जरूर किया कीजिए, काफी मोटिवेटिंग लगता है अगर इस तरीके के स्टेप आप लोग उठाते हैं। बाकी क्वेश्चन के आंसर इसी तरीके से आप लोगों को देते रहना है, इसी तरीके से क्विज को अटेम्प्ट करना है। खेलो इंडिया के बारे में डिटेल में डिस्कस किया जितना आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा हम लोगों ने यहाँ पर मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा का जो आज सेलिब्रेट करें स्टेट हुड का डे, वो भी हम लोगों ने जाना। बाकी यहाँ पर हम लोगों ने जाना एक घंटे बोल दिया गया यहाँ पर गेम्स में बच्चों को देने के लिए, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। यूनेस्को के द्वारा जो स्टेप उठाया गया वो हम लोगों के द्वारा जानने को मिला। नेपाल के द्वारा जो बात करी हम लोगों ने कि करेंसी को बंद कर दिया गया है और डिटेल में लेक्चर है उसका लिंक भी आप लोगों को वीडियो के नीचे मिल जाएगा, आप लोग जाकर देखते हैं अगर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो। बाकी होम्योपैथी से रिलेटेड जो यहाँ पर फॉर्म है फॉर्म है उसके बारे में हम लोगों ने जाना जो कि गोवा में देखने को मिल रहा है। इसके अलावा हम लोगों ने नो इंडिया प्रोग्राम के बारे में जाना जो कि प्रवासी भारतीय दिवस से कनेक्टेड है। बाकी इन पर्सनैलिटी के बारे में हम लोगों ने जाना जो कि रिसेंटली अभी डेथ हुई है। इसके अलावा एक क्वेश्चन के आंसर शानदार तरीके से दिए गए, इसी तरीके से आप लोगों को पार्टिसिपेट करते रहना है। बाकी हम लोगों ने यहाँ पर अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी की बात की पाकिस्तान की साइड से। नेक्स्ट यहाँ पर 800 जो फॉरेनर है उनका वीजा कैंसिल कर दिया गया है ऑस्ट्रेलिया के द्वारा। इसके अलावा यहाँ पर DNA use and the application technology bill के बारे में हम लोगों ने जाना। नेक्स्ट जो बात की गई एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा प्लास्टिक बैन करने की बात की गई उसके बारे में जाना। नेक्स्ट जो इन्फॉर्मेशन थी गीता गोपीनाथ के बारे में हम लोगों ने जाना जिनके द्वारा यहाँ पर अभी ज्वाइन किया गया है आईएमएफ को। इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पर ये एक नेशनल पार्क के बारे में जानने को मिला। पॉलिटिकल रिविजन है, जाकर देखिएगा और क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। वीडियो का लिंक आप लोगों को इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा। बाकी इसकी बात करें आप लोगों से ये पूछे गए थे क्वेश्चन, इनका आंसर है। अब देख लेते हैं आज का क्विज। आज का क्विज अगर यहाँ पर देखें तो सेकंड वर्ल्ड यहाँ पर जो इंटीग्रेटेड मेडिसिन फोरम 2019 जो आप लोगों को देखने को मिली, ठीक है, ये आप लोगों को कहां पर देखने को मिलने वाली है 23 जनवरी को, तो ये आप लोगों को बताना है। मणिपुर, मेघालय तीसरा कौन सा राज्य है जिसका यहाँ पर अभी जो यहाँ पर स्टेटहुड का दर्जे का सेलिब्रेशन किया जा रहा है, जो कि रेगुलेशन रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1971 है। अगर बात करें यहाँ पर यूनेस्को के हिसाब से तो ब्राजील की कौन सी सिटी को वर्ल्ड कैपिटल ऑफ आर्किटेक्चर का दर्जा यहाँ पर दिया गया है 2020 के लिए, आप लोगों को बताना है। खेलो इंडिया प्रोग्राम में कौन सा राज्य है जिसने टॉप यहाँ पर किया है, कौन सी कंट्री के बैंक ने 2500 और 200 के नोट जो है यहाँ पर बैन कर दिए गए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे जो नेशनल पार्क आप हम लोगों ने पढ़ा है टाडोबा, ये नेशनल पार्क यहाँ पर कहां पर आप लोगों को देखने को मिलता है, राज्य का नाम आप लोगों को बताना है। गीता गोपीनाथ ने ज्वाइन किया है अभी क्या, कौन सा यहाँ पर फॉर्म ज्वाइन किया है आप लोगों को ये बताना है। तो इधर टोटल आज का डिस्कशन, I hope कि आप लोगों को लेक्चर पसंद आएगा। अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, नहीं पसंद तो डिसलाइक कीजिए। डिसलाइक क्यों किया कमेंट बॉक्स से जरूर बताइए। बाकी जो लेक्चर मैंने आप लोगों को बताए हैं उनके लिंक आप लोगों को नीचे मिल जाएंगे। आसपास सफाई रखिए, पानी और पेड़ पौधों को सेव कीजिए, पॉलिथीन और प्लास्टिक वगैरह बिल्कुल यूज नहीं करना है। तो बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।